नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बृहस्पति और शुक्र के मेल के क्या रिजल्ट होते हैं हमारी लाइफ पे। कुंडली में अगर कहीं पर भी बृहस्पति और शुक्र हमारे जो है टेवे में स्थान बनाकर बैठे हैं, आज हम पूरी चर्चा करेंगे कि एक से लेके बारह खानों में जो है बृहस्पति और शुक्र का क्या असर होता है, बृहस्पति और शुक्र के क्या उपाय हो सकते हैं, बृहस्पति और शुक्र अगर इकट्ठे होते हैं तो कैसे हमारी लाइफ में पॉजिटिव या नेगेटिव रिजल्ट देना शुरू करते हैं। तो आज की चर्चा थोड़ी लंबी होने वाली है और उन सब लोगों के लिए बेनिफिशियल होने वाली है, उन सब लोगों को आज ये ज्ञान प्राप्त होने वाला है जिन लोगों की कुंडली में बृहस्पति और शुक्र जो है इकट्ठे हैं, चाहे वो किसी भी खाने में हैं, क्योंकि आज हम एक से लेकर बारह खानों में सारे खानों की क्या व्याख्या बनती है, क्या रिजल्ट बनते हैं, उन सब की आज चर्चा करने वाले हैं। देखिए, बृहस्पति और शुक्र, अगर हम दो रंगों की बात करें, यहाँ पर बृहस्पति और शुक्र जब एक नेचुरल जो है फिनोमिना या फिर नेचुरल एक सिंपल सी बात को आप समझ के चलिए कि जब भी हम दो रंगों को मिलाते हैं तब एक तीसरे रंग का फॉर्मेशन यानी कि उससे एक तीसरा रंग रंग जो होता है वो उत्पन्न होता है। यहाँ पर Lal Kitab में यही सिद्धांत को मसनूई कहा गया है कि यानी कि दिखावट के ग्रह जो है डुप्लीकेट ग्रह बनते हैं। जब शुक्र और बृहस्पति यानी कि दो रंग, बृहस्पति जो है जर्द या पीला रंग और शुक्र जो है वाइट कलर, जब इनका वाइट ऑफ वाइट या फिर क्रीम वाइट हम कहें, जब ये कलर आपस में मिलता है तब एक तीसरे रंग का फॉर्मेशन होता है। पर यहाँ पर जो है इसकी फॉर्मेशन के लिए जो बताया गया है वो केतु के बारे में बताया गया है, यानी कि मसनूई शनि जो कि केतु स्वभाव का होगा। अब बृहस्पति और शुक्र बने एक साथ इकट्ठे हुए, आपके टेवे में जो है केतु भी खराब है किसी कारणवश या फिर केतु अच्छा है, तब यहाँ पर केतु स्वभाव का एक जो है रिजल्ट आपके लाइफ में जो है मिलना शुरू होगा। अब जो है बृहस्पति और शुक्र जब इकट्ठे होंगे तब यहाँ पर क्या चीज़ें बताई गई हैं कि देखिए बृहस्पति और शुक्र, अगर हम शुक्र की बात करें, शुक्र का जो मित्र ग्रह होगा वो जो है वो शनि ग्रह होगा। अब यहाँ पर शनि जो है जो मेन जो अपनी दोस्ती वगैरह रखेगा वो रखेगा शुक्र से। यहाँ पे शुक्र के साथ जब दोस्ती होगी तो शुक्र के फल जो होंगे वो आबाद होंगे, पर जो है बृहस्पति के फल हैं वो यहाँ पे दबे जाएंगे, यानी कि वो ही दबे हुए होंगे, यानी कि बृहस्पति संबंधित चीज़ों में कहीं ना कहीं आपकी लाइफ में प्रॉब्लम आएगी। अब क्या प्रॉब्लम आएगी, सबसे पहले तो हम ये समझते हैं। देखिए, केतु स्वभाव का यहाँ पर जो है एक रिजल्ट बनेगा बृहस्पति और शुक्र का आपस में मिलने से। केतु स्वभाव, बृहस्पति और शुक्र, अब शुक्र आपकी मैरिड लाइफ है और केतु जो है औलाद है। यहाँ पर बृहस्पति और शुक्र होने की वजह से कहीं ना कहीं ये औलाद संबंधी दिक्कतें या फिर औलाद के लिए मंदा हो जाता है। और साथ ही साथ अगर मान लीजिए कोई इंसान कहीं लव अफेयर में है, तब ऐसे लोगों का लव अफेयर जो है वो सक्सेस होता है। जो जो लोग कहते हैं कि हमारी लव मैरिज होगी या नहीं, या हमारा लव सक्सेस कैसा रहेगा, लव रिलेशंस कैसे रहेंगे, अगर इस पार्ट की हम बात करें तो बृहस्पति और शुक्र का एक जो मेल है, ये इन जो इस ऐसे लोग जो डिज़ायर्स रखते हैं लव वगैरह के, प्रेम संबंध की, प्रेम विवाह की, तो उनके लिए ये काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव हो जाता है। अब हम बात करते हैं कि ये हेल्थ को कैसे इफ़ेक्ट करता है। देखिए हेल्थ में भी यहाँ पर इफ़ेक्ट काफ़ी ज़्यादा आते हैं बृहस्पति संबंधी चीज़ें, यानी कि आपका लीवर, आपकी जो है डाइजेशन, आपकी जो है ओवरऑल पर्सनैलिटी, वहाँ कहीं ना कहीं ये जो है आपकी जो है हेल्थ को जो है काफ़ी इफ़ेक्ट करता है। कई लोगों को आपने देखा होगा कि उनको जो है ऑपोजिट सेक्स से, यानी कि दूसरे लिंग से, जैसे कि स्त्री या पुरुष, उनको जो है काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट मिलती है, दूसरे लोग उनके लिए काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, क्योंकि यहाँ पे शुक्र का एक संबंध आ गया, शुक्र को जो है शनि की सपोर्ट मिल गई, क्योंकि जो है शुक्र को कहीं पर भी जो है शनि शनि की सपोर्ट मिलेगी, तब यहाँ पे शुक्र की चीज़ें जो हैं वो आबाद होंगी, यानी कि ऐसे इंसान को ऑपोजिट सेक्स से काफ़ी ज़्यादा लाभ प्राप्त होते हैं। वो स्त्री वर्ग से या फिर अगर वो पुरुष है तो पुरुष है वो तो स्त्री वर्ग से उसको सपोर्ट मिलेगा, अगर वो स्त्री है तो उसको पुरुष वर्ग से सपोर्ट मिलेगा। ऐसे सपोर्ट के कारण वो जो है लाइफ में तरक्कियां हासिल करता है। उसके जो है लाइफ में अड़चने अगर कहीं पर आती हैं तो अपोजिट सेक्स की तरफ से उसके जो है अड़चनों को काफ़ी ज़्यादा दूर करने में मदद मिलती है। अब यहाँ पर एक चीज़ और बात कही गई है कि मान लीजिए कि जिसके बृहस्पति और शुक्र एक साथ इकट्ठे हैं, तब ये जन्म वक्त का समय जो होता है अप टू अगर हम बात करें 16 साल बृहस्पति की उम्र तक का, तब यहाँ पर जो है उसका जो कुछ मंदा फल हो सकता है, उसकी एजुकेशन या फिर उसकी हेल्थ में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स रह सकती हैं। उसको जो है एक मंद भाग, यानी कि जो उसका भाग्य जो होता है वो कहीं ना कहीं मंदा रह सकता है। उसको जो है उसकी भाग्य संबंधी चीज़ें जो है उसको लाइफ में लेने में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो, उसकी फैमिली में प्रॉब्लम रह सकती है, क्योंकि यहाँ पर बृहस्पति संबंधी चीज़ें दब जाती हैं, उनके बाप दादे जो है उनको कहीं इश्यूज रह सकते हैं। ऐसे इंसानों में एक कामदेव की भी बात कही गई है कि ऐसे इंसानों में जो है एक सेक्स डिजायर्स काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर ये लोग गंदे चाल चलन में पड़ जाते हैं, गंदे जो है चाल चलन, इनका जो है मॉरल वैल्यूज़ जो अगर डिग्रेड हो जाती हैं, अगर ये गंदे लोगों के संपर्क में आ जाते हैं, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स रखते हैं या फिर जो भी है इस तरह से अपने चाल चलन को गंदा करते हैं, तब यहाँ पर बृहस्पति का फल जो है पूरी तरीके से नष्ट होता है, जिसका नतीजा जो सिर्फ बर्बादी, धन की बर्बादी और शरीर की बर्बादी ही होती है। ऐसे लोग जो है अपने आप ही अपनी जो है लाइफ में प्रॉब्लम्स क्रिएट करते हैं, क्योंकि उनका जो कनेक्शन रहता है डीमोरलाइज होने की वजह से होता है, गलत संगति की वजह से होता है, गलत स्त्रियों या फिर गलत पुरुषों के चक्कर में पड़ने की वजह से ये चीज़ें होती हैं। अब बात करते हैं खाना नंबर एक में अगर बृहस्पति और शुक्र हों तो यहाँ पर सीधी सी हिदायत दी जाती है कि ऐसा इंसान अगर जो है शराब पीने का आदी बनता है तो यहाँ पर बृहस्पति और शुक्र का जो है कॉम्बिनेशन उसकी लाइफ में बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव रिजल्ट लेकर आता है। अगर उसके साथ उसके पिता हैं तो उसके जीवन में तरक्की नहीं हो पाती है। पिता के जाने के बाद वो कहीं पर जो है उसकी लाइफ में स्टेबिलिटी आती है। खाना नंबर एक में ये तक कहा गया है कि ऐसा इंसान की जो किस्मत होती है एक साधु की तरह होती है और यहाँ पर जो है मैरिड लाइफ संबंधी काफ़ी ज़्यादा इश्यूज आते हैं। खाना नंबर दो में ये कहा गया है कि ऐसे इंसान का सोना मिट्टी होगा, यानी कि उसको जो है बृहस्पति के कामों से कोई जो है फ़ायदा नहीं होगा। अगर जो है फ़ायदा होगा भी तो उसको ज़मीन जायदाद <clears throat> एग्रीकल्चरल लैंड से फ़ायदा होगा, शुक्र के कामों से फ़ायदा होगा, शुक्र संबंधी जैसे कि कॉस्मेटिक्स वगैरह या फिर और भी कोई काम हो गए उनसे उसको फ़ायदा होगा। पर यहाँ पर खाना नंबर दो में बृहस्पति और शुक्र के होने की वजह से औलाद के विघ्न, स्पेशली जो है नर औलाद के विघ्न आते हैं, उसको जो है नर औलाद प्राप्ति में काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें आती हैं। खाना नंबर तीन के जो बृहस्पति और शुक्र के जो हालात ये इस तरह से कहे गए हैं कि ऐसे इंसान जो है अपनी वाइफ से काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट पाएगा, उसकी वाइफ जो है हर एक मोड़ पे उसके लिए खड़ी होगी, उसके जो है उसकी उन्नति के लिए खड़ी होगी। उसका स्पाउस की अगर हम बात करें, चाहे वो स्पाउस फीमेल हो चाहे मेल हो, यहाँ पर जो है उसका स्पाउस ही जो है उसकी लाइफ में उन्नति का कारण बनेगा। पर जो है ऐसे इंसान अगर जो है शराब वगैरह के चक्करों में पड़ जाएं, नॉनवेज वगैरह के चक्करों में पड़ जाएं तो काफ़ी ज़्यादा उनकी लाइफ में प्रॉब्लम्स आती हैं। तो ऐसे केस में जो है स्त्री सुख, यानी कि अगर वो अपने शुक्र को अच्छा रखें तो वो खाना नंबर तीन में बैठे बृहस्पति और शुक्र के अच्छे प्रभाव पा सकते हैं। और यहाँ पर हिदायत ये दी जाती है कि ऐसा इंसान किसी की चापलूसी ना करे। अगर वो चापलूसी करता है तो यहाँ पर जो है बृहस्पति और शुक्र का एक जो कॉम्बिनेशन है जो आपको अच्छे रिजल्ट देना चाहता है वो चाह कर भी अच्छे रिजल्ट नहीं दे पाएगा। तो आप किसी की खुशामद मत कीजिए, अपने कर्मों पे विश्वास रखिए और जितना हो सके प्रैक्टिकली लाइफ जिए और किसी की चापलूसी या खुशामद करके जो है आप आगे बढ़ने की कोशिश मत करिए। खाना नंबर चार के बृहस्पति के बारे में और शुक्र के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो है खाना नंबर चार में शुक्र की जो एक शर्त कही गई है, दो शादियों की शर्त कही गई है।
पर यहाँ पर जो है इस केस में बृहस्पति और शुक्र के होने की वजह से यहाँ पर यह बात कही गई है कि ऐसे इंसान को जो है एक बच्चा बतौर नमूना यानी कि बतौर एक सैंपल जरूर मिलेगा, पर उसकी औरत जो है वो यहाँ पर चल बसती है। अगर बृहस्पति और शुक्र के खाना नंबर चार वाला जातक जो है मंदे कामों में लिप्त होता है, यहाँ पर जो है बृहस्पति की भी हमको पालना करनी पड़ेगी। बृहस्पति चार के लिए यह कहा गया है कि बृहस्पति को सही रखने के लिए आप जो है धार्मिक और अपने धर्म को जो है खराब ना करें, अपने धर्म की पालना करें, बृहस्पति संबंधी चीज़ों की पालना करें, घर में मंदिर ना रखें। और जो है शुक्र जो कि खाना नंबर चार में है, दो शादियों की एक शर्त देता है, उसके लिए आपको है अपने ही स्पाउस से दोबारा से शादी कर लेने से वो दो शादियों का एक जो शर्त होती है वो कट जाती है। खाना नंबर पाँच की बात करते हैं तो यहाँ पर यह कहा गया है कि इंसान अपनी बुद्धि और जो है विद्या के दम पर जो है अपनी लाइफ में सक्सेस हासिल करेगा। अगर मान लीजिए वो विद्या और बुद्धि का सही ढंग से इस्तेमाल करता है तो उसकी लाइफ में सक्सेस आती है और वो खाना नंबर पाँच में बैठे बृहस्पति और शुक्र के ये कॉम्बिनेशन से जो है लाइफ में सक्सेस हासिल करता है। अब मंदी हालत में ये कहा गया है कि अगर मान लीजिए ऐसा व्यक्ति किसी जो है गैर जो है पराई स्त्री या फिर पराई मर्द से जो है संबंध रखता है तो ऐसे लोगों के घर में अमूमन जो है धन का नाश ही होता है, बीमारियां वगैरह ही आती हैं और वो बृहस्पति शुक्र जो अच्छे रिजल्ट देना चाहता था किसी कारणवश वो ना देकर आपकी लाइफ में प्रॉब्लम देना शुरू कर देता है। खाना नंबर छः के बृहस्पति और शुक्र के बारे में हम इनके अलग अलग रिजल्ट को देखकर स्टडी करते हैं। खाना नंबर छः के शुक्र के बारे में यह कहा गया है कि औलाद संबंधी दिक्कतें होंगी, स्त्री वर्ग को यहाँ पर आपकी वाइफ को जो है हेल्थ इश्यूज होंगे। खाना नंबर छः का जो बृहस्पति आपको जो है आपको खुद की हेल्थ देगा, आपकी लाइफ में संताप ज़्यादा देगा, आप जो है लाइफ में स्ट्रगल करेंगे, आपकी पर नौकरी यहाँ पर जो है अच्छी चलेगी। और दोनों का कॉम्बिनेशन यही कहता है कि आपको अपनी वाइफ के बालों पर जो है सोने का एक क्लिप लगा के रखना है, आपकी वाइफ नंगे पैर ना चले और आप धर्म स्थान में जो है बृहस्पति के मित्र जैसे कि सूर्य और मंगल और इनकी जो चीज़ें हैं वो आप धर्म स्थान में दान करते रहें। और शुक्र के लिए आप जो है वाइफ के बालों पर जो है सोने का क्लिप वगैरह लगा के रखें और साथ ही मंदे चाल चलन से बच के रहें। तो यहाँ पर बृहस्पति शुक्र का जो एक कॉम्बिनेशन है वो कहीं ना कहीं आपके लाइफ में अच्छे रिजल्ट लेकर आएगा। खाना नंबर सात में जो है शुक्र अपने ही घर में होगा, पर यहाँ पर जो है एक चीज़ कही गई है कि अगर जो है बृहस्पति और शुक्र खाना नंबर सात में है और साथ में ही मंगल बद है तो ऐसे लोगों को औलाद होने में दिक्कतें होती हैं, ये लोग औलाद को गोद लेते हैं और ऐसे लोगों की जो है मैरिड लाइफ में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स रहती हैं, क्योंकि बृहस्पति जो है सात खाना नंबर सात में यहाँ पे केतु स्वभाव का है और क्योंकि ये कॉम्बिनेशन बृहस्पति और शुक्र का जो है केतु स्वभाव का है, जिस वजह से औलाद संबंधी यहाँ पर दिक्कतें होती हैं। और अगर मान लीजिए ऐसा इंसान अपने गृहस्थ को भोगने के बजाय जो है धर्म ज़्यादा ही धार्मिक रहता है और जो है साधु संतों या पुजारियों को कपड़े वगैरह दान करता है, तो यहाँ पर बृहस्पति और शुक्र का जो एक मेल होता है उसकी मैरिड लाइफ में तबाही और औलाद संबंधी विघ्न ही लेकर आता है। खाना नंबर आठ में बृहस्पति और शुक्र का जो मेल है ये नेगेटिव मेल कहलाया जाता है। अगर मान लीजिए खाना नंबर दो में कहीं बृहस्पति के दोस्त वगैरह ना हो और खाना नंबर आठ का जो एक बृहस्पति और शुक्र, इन दोनों का अलग अलग ही रिजल्ट बताया गया है कि बृहस्पति का वही रिजल्ट होगा जो खाना नंबर आठ में होता है और शुक्र का भी वही रिजल्ट होगा जो खाना नंबर आठ में कहा गया है। यानी कि आपकी जो है मैरिड लाइफ और जो है गृहस्थ सुख यहाँ पे कहीं बहुत ही ज़्यादा प्रभावित रहता है, औलाद संबंधी विघ्न आते हैं। इसके लिए जो है एग्जाम्पल भी दिए गए हैं और उसके साथ साथ उपाय भी दिए गए हैं। उपाय के तौर पे ये कहा गया है जिनको औलाद संबंधी विघ्न आते हैं या उनको दिक्कतें होती हैं तो वो शमशान में पीपल का पेड़ लगाएं, और जिनकी वाइफ का स्वास्थ्य खराब रहता है जिसकी वजह से औलाद पैदा होने में दिक्कतें रहती हैं तो वो 800 ग्राम जिमीकंद या फिर गाजर जो है वो धर्म स्थान यानी कि मंदिर में दान करते रहें, जिससे जो है खाना नंबर दो का एक जो इनका प्रभाव है वो आना शुरू हो। खाना नंबर नौ में जो है बृहस्पति और शुक्र का भी यहाँ पर जुदा जुदा जो है असर कहा गया। खाना नंबर नौ के अगर हम शुक्र की बात करें तो ये आपको काम की खराबियाँ, आपको जो है भाई बंध से प्रॉब्लम, आपको जो है यात्राओं से लाभ ना देना, आपकी जो है फाइनेंशियल प्रॉब्लम जिसे हम मंगल बद की कंडीशन भी कहते हैं, बृहस्पति के यहाँ पर होने की वजह से अब बृहस्पति के जो हाल हैं वो भी कहीं ख़राब हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर शुक्र उसका दुश्मन ग्रह एक साथ दोनों का कॉम्बिनेशन बैठ के आपके खाना नंबर नौ में बैठ के एक पितृ ऋण की भी शर्त को पूरा करता है। यहाँ पर साथ ही साथ आपको बृहस्पति शुक्र के उपाय के साथ साथ जो है पितृ ऋण का भी उपाय करना होगा, जो कि तरतालीस दिन तैंतालीस डेज लगातार आपको अपने खून के रिश्तेदारों से बराबर पैसा लेके धर्म स्थान में दान करना है। बाकी नौ चांदी के टुकड़े जो है आप नीम के तने में डाल सकते हैं। अपने शरीर पर सोना या फिर जो है गले में पीला धागा और माथे पर जो है केसर या फिर हल्दी का तिलक आप नित्य प्रतिदिन लगाएं तैंतालीस डेज, जिससे जो कि आपके बृहस्पति और शुक्र का एक जुदा जुदा असर आपको मिलना शुरू हो और वो भी अच्छा रिजल्ट मिलना शुरू हो। खाना नंबर दस की बात करें तो खाना नंबर दस में जब दो ग्रह दुश्मन ग्रह आ जाते हैं तब यहाँ पे अंधे ग्रहों का टेवा कहलाता है, और अंधे ग्रहों का टेवा जब होगा तब यहाँ पर जो है कामकाज में खराबियाँ होंगी और ऐसे इंसान कामकाज की खराबियाँ और अपने कामकाज को ज़्यादा सीरियसली तवज्जो नहीं दे पाएगा। अगर ऐसे लोगों ने कहीं पर भी पराई स्त्री या फिर पराई मर्द के साथ जो है स्त्रियों ने अगर पराई मर्द के साथ जो कॉम्बिनेशन रखा तो यहाँ पर जो है उनके औलाद संबंधी विघ्न और जो है जीवन भर तोहमतें और जो है लांछन उसके जीवन पर लगते रहेंगे। यहाँ पर अपने जो है आचरण को सही रखना होगा और जो है कार्य क्षेत्र में चुस्ती चालाकी से काम करना होगा। दस अंधों को भोजन कराएं ताकि आपका जो है एक अंधे टेवे का एक जो बना हुआ है बृहस्पति और शुक्र के होने की वजह से, उसका एक नेगेटिव इफेक्ट आपके लाइफ से दूर होना शुरू हो। खाना नंबर 11 में बृहस्पति और शुक्र की बात यह कही गई है कि बृहस्पति के अगर हाल को देखें तो इंसान की किस्मत राजा पांडु की तरह होगी, यानी कि ऐसे इंसान का जो बृहस्पति जो सोना है वो किसी काम का ना होगा। और ऐसे लोगों को ज़्यादातर जो है सेक्सुअल प्रॉब्लम्स रहती हैं। अगर मर्द की बात करें तो उनको इम्पोर्टेंसी या फिर जो है बचपन में वो गलत हरकतों के कारण यहाँ पर हस्त मैथुन की भी बात की गई है कि ऐसे लोग अपना ही वीर्य अपने ही हाथों से नष्ट करते हैं। उनके धन दौलत की जो है एक आमदन की जो एक जो प्रॉब्लम होती है, आमदन का कभी आना कभी जाना, इस तरह की प्रॉब्लम रहती है। फाइनेंशियल एक स्टेबिलिटी को लेके काफ़ी ज़्यादा ये संघर्ष करते हैं। औलाद संबंधी दिक्कतें इसलिए आती हैं क्योंकि उनको सेक्सुअली प्रॉब्लम्स रहती हैं। अब खाना नंबर 12 की बात कर लेते हैं। खाना नंबर 12 में यहाँ पे कुछ हद तक रिलीफ मिल जाता है क्योंकि खाना नंबर 12 में यहाँ पे शुक्र उच्च का है, बृहस्पति का पक्का घर कहलाता है। अगर मान लीजिए खाना नंबर 6 से कोई मंदे गर्भ जो है ग्रहों का प्रभाव नहीं आ रहा है तो यहाँ पे गृहस्थ सुख उम्दा होता है। पर ऐसा इंसान जो है एक दिन जो है बृहस्पति के बारे में ये कहा गया है कि ऐसा इंसान अपने जो है धन माया पर पेशाब की धार मार के चला जाता है, यानी कि ऐसे इंसानों को जो है पैसे से कोई लेना देना नहीं होता है, पर जो है गृहस्थ सुख वो एंजॉय करेगा क्योंकि यहाँ पे बृहस्पति और शुक्र का एक अच्छा कॉम्बिनेशन है। अब हम ओवरऑल चीज़ों की बात कर लें कि अगर मान लीजिए बृहस्पति, देखिए Lal Kitab में दो तरह की हालातें बताई गई हैं, एक अच्छे हालात बताए गए हैं, एक बुरे हालात बताए गए हैं। अच्छे हालात तब होंगे जब किसी ग्रह की जड़ में कोई दुश्मन ग्रह ना बैठा हो, उस ग्रह पे कोई दुश्मन ग्रहों की दृष्टि ना आ रही हो और वो पूरे टेवे में अगर हम उसको देखें तो वो किसी हद तक जो है अच्छे रिजल्ट और अच्छी स्ट्रेंथ लिए बैठा है, तब वो ग्रह जो है अच्छी कंडीशन में कहलाता है। पर इसके विपरीत जब वो उस ग्रह के जड़ में, जैसे कि बृहस्पति की हम बात करें तो खाना नंबर 2, 5, 9, 12 में अगर कोई उसके दुश्मन ग्रह आ जाते हैं या फिर वो बृहस्पति खुद जो है दृष्ट पापी ग्रहों से दृष्ट हो रहा है, दुश्मन ग्रहों से दृष्ट हो रहा है और उसकी हालात जो है मंदी हो रही है, तब ये रिजल्ट जो है इंसान की लाइफ में नेगेटिव आते हैं। तभी इसीलिए आपको Lal Kitab में दो तरह के रिजल्ट मिलेंगे, जो कि एक अच्छी हालात के मिलेंगे, एक मंदी हालात के मिलेंगे। अच्छी हालात है किसी ग्रह की और हम जो है उस ग्रह के विपरीत काम करते हैं तो उस ग्रह अच्छे ग्रह को भी हम मंदा कर लेते हैं, और अगर कोई ग्रह मंदा है और हम उल्टे काम करके उस ग्रह मंदे के असर को और मंदा करके जो है उसको नेगेटिव एनर्जी को बढ़ाते हैं तो लाइफ में प्रॉब्लम्स आती ही हैं। तभी मैं बार-बार यही कहता हूं कि आप उपायों से ज़्यादा जो है लाइफ में जो है अपने डूज एंड डोंट्स यानी कि सावधानियों को अपनाएं और जो है आपके ग्रह कैसे हैं, आपको किस हिसाब से चलना है, अपने रहन सहन, अपने जो है बर्ताव में बदलाव लाके अपने खराब ग्रह को भी आप अच्छा कर सकते हैं। उपाय एक बात की चीज़ होती है। उपाय का मतलब यह है कि आपको बुखार चढ़ गया, आपने गोली ले ली, आप गोली हमेशा नहीं लेते हो, आप गोली जो है बुखार की या फिर जो है किसी बीमारी की तभी लेते हो जब आपको बीमारी होती है। पर आप बीमारी से बचने के लिए, यानी कि मान लीजिए आप अगर गंदा पानी पियोगे तो आप बीमार होगे, आप बीमार होगे तभी आप दवाई लोगे। अगर आप गंदा पानी नहीं पियोगे तब आप बीमार कैसे होगे और आपको दवाई लेने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इसी कॉन्सेप्ट को समझ के चलिए कि अपने लाइफ जो है उसमें जो है जीवन में अच्छे आचरण को अपनाइए, अपने खराब ग्रहों से संबंधित चीज़ों को आप अपने त्यागिए। अगर मान लीजिए कोई ग्रह खराब है तो उनके डूज एंड डोंट्स यानी कि उनकी सावधानियों पर चलिए तो आपके लाइफ में प्रॉब्लम नहीं आएंगी। तो I hope दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पोस्ट में कुछ मैंने ब्रीफ में कुछ चीज़ें आपको बताने की कोशिश की है। बाकी अगर इनके सिंगल सिंगल, पहले मैं सिंगल सिंगल के बारे में बताता था फिर लोग कंफ्यूज होते थे, पर मैंने आपको थोड़ी थोड़ी जानकारी आपको सभी भावों की हिसाब से दे दी है। बाकी कौन सा ग्रह किस खाने में कैसा है, उपाय कैसे करते हैं। देखिए उपाय जो होगा, बात अब अगर अब बात आ जाती है कि उपाय की। मान लीजिए आपके लाइफ में मंदे इसका असर आ रहा है तो उपायों के लिए स्पेसिफिकली आपके टेवे को देखना पड़ता है कि आपको कैसे उपाय करने की ज़रूरत है। बृहस्पति शुक्र के कॉम्बाइन उपाय करने हैं, सिंगल सिंगल उपाय करने हैं, इनके साथ साथ और ग्रहों के कौन से उपाय करने हैं, क्योंकि सप्लीमेंट्री और जो है एडिशनली हमको उपाय ज़रूर करने पड़ते हैं। अकेले इन्हीं ग्रह के उपाय आप करेंगे तब बात नहीं बनेगी, और भी ग्रहों के उपाय साथ में करने पड़ते हैं। तो बाकी उपायों को सबको साथ में लेकर ही हम किसी एक मंदे ग्रह के जो है मंदे असर को अपने से दूर कर सकते हैं। तो आप समझ ही रहे होंगे कि कंसेप्ट क्या है। कंसेप्ट यही है कि कभी भी आपने ये चीज़ें सुन ली तो उनको उपायों के लिए मत आगे बढ़िए, सबसे पहले जो है और चीज़ों को भी साथ में चलिए। मान लीजिए किसी को बीमारी ही है तो सबसे पहले ये पता लगाना होता है कि बीमारी इन्फेक्शन है, वायरल है या कोई और प्रॉब्लम है, या वो नॉर्मल ही उसके जो है मान लीजिए आप कहीं से खेल कर आ रहे हैं, बड़ी धूप से खेल कर आ रहे हैं और आते ही आपने पानी पी लिया तो आपको सर्द सर्द जुकाम हो जाएगा। हो सकता है वो सर्द जुकाम आपका एक से दो दिन में ठीक हो जाए। अगर कोई लंबी बीमारी होगी तो उसका टेस्ट होगा कि आपको बीमारी क्या है, आपके लैब टेस्ट होंगे, सब कुछ होगा। उसके बाद एक कॉम्बिनेशन में दवाई दी जाएंगी, एक फुल मेडिकल कोर्स होगा। जैसे कि इसी चीज़ को मान के चलिए कि आप जो अगर कोई उपाय करना चाहते हैं तो प्रॉपर तरीके से ही उपाय करिए ताकि उसका आपको प्रॉपर रिलीफ मिल सके। तो I hope दोस्तों आप लोगों ने आप आज की पोस्ट में काफ़ी इन्फॉर्मेशन जो है हासिल की होगी। बाकी नेक्स्ट वीडियो पोस्ट में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।